आज में आपको अगस्ट कॉम्टे का लॉव स्टेजिस यानि ती इस तरह का लियम यह बताने जा लिए देखिए समझाने का मेरा एक मोटिब यह है आपनों जब किताब को उठाएंगे किताब की लेंग्विज जब हम पढ़ लेते हैं हमें एकदम से समझ में नहीं आता है अगर हो कॉमिक होती या फिर कोई इंट्रसिंग मेकजीन होती है घ्रिलाओं की जैसे सखी आती है तो हम इजरी उसको चिटपटी भशा मसालेदार लिप्टी चिप्टी पढ़ लेते और हो हमारे एकदम से समझ में आ जाती यह है टेक्सबूख टेक्सबुख जब हम उठाते हैं और पढ़ते हैं कि आउगस्न ओंते ने 3 इसय तर कर लेन क्या क्या, वो हम समझ नहीं पाते हैं, कहीं बार क्या होता है, कि जब हम प्लास में लेक्चर सुनते हैं, खुद मैं भी तुमारे साथ, जब हम किसी चीज को सुनते हैं, तो हम easily उसको पढ़ भी पाते हैं, समझ भी पाते हैं, और define भी कर पाते हैं, तो मेरा main motive तुम्हें समझाने क यही रहता है, कि easily आप किसी चीज को गेट, मतलब जल्दी से earn कर पाई, जल्दी से समझ पाई, तीन इस सार का नियम, law of three stages, इन्होंने क्यों दिया, और कहा से आड़ा, देखिए, August Comte ने, जब 24 साल के थे, 1822 में यह सिधान दिया था, 1822 में, लगबाग इंदी उपर कितनी थी, 24 साल के असपास, तब उन्होंने यह सिधान दिया, law of three stages, August Comte का माना था, जो मनुष्य के बौधिक चिंतन का विकास होता है, किताब की language, सुनो मेरी बात, यह यह लाई, मनुष्य के बौधिक चिंतन का विकास, अब मेरे शब्दों में, हम जब सोचते हैं न, जब हम क किसी की चीज़ के बारे में, ऐसे करके सोचते हैं कि क्या है, तो हमारा उसको तीन इस तरों से होकर बुझरता है, law of three stages, कहीं न कहीं यह बिल्कुल सटीक भेटता है, अगर हम खुद आत्मी करत करें, खुद अपने आपको observe करें, law of three stages क्या था, August Comte कहते है, मनुष्य जब बौधिक चिंतर करता है, बौधिक चिंतर कहता है, जो घेंटा से किसी चीज़ के वारे में सोचता है, तो उसका जो ग्यान होता है, वो step by step, तीन इस तरों से होकर बुझरता है, वो step कहा है। धार्विक इस्टर, Theological stage इन्होंने बोला है, Theological stage, धार्विक इस्टर, दूसरा, सात्विक, Metaphysical stage, सात्विक इस्टर, और थर्ड है, प्रत्यक्षवाधी इस्टर, यानि, Positiveism stage, फिर से रिपीट करी हूँ, मनुष्य जब सूचता है, बौधिक चिंदन जो होता है, उसका तीन इस्टरों से होकर बुजड़ता है, मनुष्य फिर अपने भाशा में बताती हूँ, मनुष्य जब किसी भी चीज़ के बारे में सोचता है, कि बस तू, प्राणी, कोई घटना, तो उसको, जो उसका होता है कहीं न गहीं, तीन इस्टरों से होकर बुजड़ता है, पहला है धार्मिक इस्टर, दूसरा है तातिक इस्टर, और तीसरा है रट्येश्वाइश्वारि इस्टर, इसे ऑठना है theological stage, metaphysical stage and positive stage. देखे, पहली धार्मिक इस्टर, प्रारण में जब मनुष्य जब जं जब बिजली कड़कडाती थी तो दरने लगता था और आंदी तुफान चलते थे तो घबराने लगता था ये क्या होने लगा है उसे समझ में आता है कि वास्तम में चल क्या रान है मनुष्य कड़कडाती, विजली, आधी, तुफान इन सब से ड़ने लगा दरने लगा और कही न कहीं उनकी अभिव्यक्ति, दर की अभिव्यक्ति देवी रेलताओं के रूम में प्रकड़ोई उन्होंने का कि इसके तीशे कोई ईश्वरी ये अध्वूत शक्ती है कोई अलोकिक शक्ती है, ठीक है, कई बार जर्णली आप देखें, जो अन्धी तुफान आते हैं, विजली आती हैं, भूदम बाता है, शड़क भरका होता है, शड़क मतलब आया और चला गया जिस बीच आया हम दरें, प्रारण में जो मनुशे था, जब वो चीजे घटनाएं, घटित होती थी, मनुशे डरता था, फिर वो कहता था, हे प्रभू बचाले, तुने ही कुछ कराया, फिर जब वो अराधना या इस तरह से अपनी अभिव्यक्ती करते थे, तो वो सब शा विताओं का उदे हुआ, जब वो दबने लगा, धार्मिक इस तरको पुने आगस कॉम्टे ने तीम भावों में बाठा, इसको भी मैं बताओंगी, जिनित संतावाद, बहु देवत्वाद, और अग्वयत्वाद, पीफा है, अग्वयत्वाद, पहला जिवित संतावाद, दूसरा बहु देवत्वाद, तीसरा अग्वयत्वाद, देखे, धार्मिक स्टेश श्विरसर रिपीट कर रही हो, मनुष्य कीनी चीजों के लिए, घटनाओं के लिए इश्वरी शक्तियों को मानने लगा, वो मानने लगा, इसमें देवी पेर वौधे में भी हैं, पशु मक्षी में भी हैं, जानवरों में भी हैं, पत्थरों में भी हैं, इसके पीछे कुछ अलौकिक शक्ति है, वो मानने लगा, कि जो हमारे जिवित संतावाद, जिवित मतलब किसे कहते हैं, जिसके अंदर जीवन हो, जिवित तो उसे ही बोला पत्थर तो जहां पढ़ा है येकिन कई पार जम हम पत्थर स्लोग पे होता है कुछ भी हल जल बारिश होई तो पत्थर क्या करता है गिरने लगता है फूस कलन लैंड़ स्लाइट तुमने देखा ही होगा तु वो सोचने लगा इन पत्थरों के पीछे भी बड़े बड़े चट्टाने होती है कि कोई जिवित सदावत अलोकिक शक्ती है उनके बीछे नगमस्तक होने लगा पैल की पूजा, गाएं की पूजा पशू पक्षियों को गाएं को नगमस्तक होने लगा इसी प्रकार जब हम शिबलिंग की बात करते हैं या पत्त्रों से बड़े देविदाओं की आत्रतियों की बात करते हैं वो उनके जंगाता हम और हम मनुष्य ही है हमने ही उनको जंग दिया है और हम उनके पीछे इसी कारण से किसके कारण से? जिवित सदावत नगमस्तक होने लगे उनको मानने लगे उनको पूजने लगे कि उनके पीछे कोई अलोकिक शक्ती छिपी हुई है आया समझ में जिवित सबातावत पिर आया ना भूदेवत वावाद भूदेवत बहुत सारे देवता भूद का मतलब होता है बहुत सारे नमबर ओफ नमबर ओफ जब उन्होंने भूदेवत वाद की काउंटे में उन्होंने कहा है धार्मिक स्थर का दूसरा जो उपिस्थर है वो है भूदेवत वाद का कि आज हम कहते हैं हिंदों में कित्ते करोड कैथिस करोड तेवी देवता हैं ऐसा माना जाता है और वास्तव में है मानते हैं लोग कुल देवता, उपकुल देवता ये जाती, ये देवता इनकी पूजा वास्तव में होती है और यहीं से बहु देवत वाद मनुष्ये ने अलग-अलग चीजों में अलग-अलग अलोगिक शक्ति को माना पशु में अलग, पक्षियों में अलग हम देखते हैं कि कुछ पशु पक्षी जिसे गाएं हैं, कूबडवाला प्राचिनकाल में, सिंदुगाटी की सब्यता में कूबडवाले सांड की पूजा की जाती थी, गाएं को अगनिया नमारे माला जाता था, यानि पूजनिये यो अगनी को पूजा जाने लगा, वायू को पूजा जाने लगा, जल को पूजा जाने लगा, तो कहने का माता कि जब मनुष्ये बहुत जादा कन्फ्यूस हुआ, बहुत जादा उसमें देखा कि हर चीज के पीछे अलोग एक शक्ती नहीं थे, तब वो पूजा करने लगा, और वहीं से बहु देवत बात का जन्मुआ यानि बहुत सारे देवताओं का जन्मुआ हम अलग लग देवताओं की फूजा केने लगे अलग आज बी तोगर हम Hinduism की बात करें? Hinduism में हम देखते हैं हम हर दिन अलाग देवता कि सूरे कोर अभीवार की, सोनवार को शिव्की, मंगल वार को हनमान जी की देखते हैं इस तरहे से हम धन्ग के भी देवताओं को अलाग केटेगराईजेशन कर दिया बिद्या के लिए हम सरस्वति देवी की फूझा करते हैं, चीस यह वह मैं विद्या औताती ज्वेन, यह क्रीते लिए बहु देवतवाद का जन्मवार। कि इश्वरिये शक्ति है सब के पीछे, चग देवता असंख्य है, लेकिन सब के पीछे जो निहित है, वो क्या है इश्वरिये शक्ति, उसको कहा गया अध्वैतवाद, फिर से रिपीट करीए हूं, अभी तक बहुत देवतवाद की बात की गई थी बहुत सारे देवतवाद बहुत देवत वात के बाद लास जो आया, वो आया अध्वयत वात का, अध्वयत वात का मतलब कि सबके पीछे इश्वरी ये शक्ति है, अलग लग ना होगा, सबके पीछे है तो शक्ति कोई अलग है, लेकिन एक इश्वरी शक्ति सबी के पीछे निखित है, इसको उन्होंन बोला अध्वय बात मनुष्य ने बाधिक चिंतन का जो प्रतविस्तर बताया धार्मिस्तर को बताया क्योंकि अगर हम अपने आपको अब्जर्व करें हम भी सबसे पहले कहीं नहीं धर्म को आड़े लाते हैं किसी भी चीच के लिए भगवान तूने ऐसा गड़ी जा तूने मेरे नंबर कम ला दिये मेरा सेलेक्शन हो रहा था भगवान आपने रोग दिया क्योंकि मैंने वहां गलती कर दी ती उसमें आपका वह लगवल आपने मुझे इसमें दे दिया हमने प्रत्थम इस तर्व के सोचा किसके धार्मिस्तर जिसे कहते है थेओरोलोजिकल स्टेज इसमें जिवित सत्वार, भोदे बगवार और अग्वैक्वार दूसरा आता है मेटाफिजिकल स्टेज ताक्विक स्टर देखें ताक्विक स्टर में इन सब चीजों को नहीं माला जाता है वो कहते है इश्वर ये शक्ति ना होके कोई अधबुत अलोकिक शक्ति है शक्ति होती है लेकिन वो अलोकिक शक्ति होती है इश्वर ये शक्ति नहीं होती है मेटाफिजिकल स्टेज शक्ति को मानती है अधबुत अलोकिक शक्ति हर चीज के पीछे हर गटना के पीछे हर वस्तू के पीछे कहीं ना कहीं सब वो मानती है लेकिन वो कहते हैं का निया फिक्स है कि जिस व्यक्ति का जन हुआ है उस व्यक्ति की मृत्यू एक नाएक दिर अवश्य होगी मेटाफीजिकल ताति इस तर के लोग कहते हैं मृत्यू और जन का एक चक्र चलता रहता है और वो कहते हैं जिस व्यत्ती की मृत्यू हो जाती है ना उसका जन्म भी दुबारे होता है हम कहते हैं ना 84 लाग योनिया धारन करने के बाद मनुष्य को मनुष्य का शरीर मिलता है और कहीं ना कहीं वो जन्मित्यू का चक्र ये है कहते हैं, 84 लाग योनिया, हम मक्षर के रूप में, कभी किसी रूप में, तब धारण करने के बाद हमें अपना मनुष्य शरीम मिला है Metaphysical stage, तात्वीक इस्तर कहता है, कि बास्तम में जन्म और मृत्यू का चक्र चलता है हमने जन्म दिया फिर मिलती हुई, यक्ति जम मिलती होगी वो दुबारा जन्म अवश्य देगा और वो इस चक्र में फर्सा रहता है, किसके चक्र में? जन्म और मिलती होगे चक्र में तो metaphysical stage, तात्वीक इस्तर जिसे कहते हैं, वो इस्तर कहता है, कि अलौकिक शक्ती तो है, लेकिन वो इश्वर ये शक्ती नहोकर एक अद्वुत अलौकिक शक्ती है, जो कि हर चीज में होती है हर चीज में मानते हैं, और वो कहते हैं, यह प्रकर्टी का नियों है नेक्स इसमें आती है, तर्ट्यक्षवादी इस्तर, पॉजिटिविस्म stage जिसे कहा जाता है, कल भी मैंने तुम्हें प्रट्यक्षवाद का सिध्धान पढ़ाया था ना पॉजिटिविस्म stage का मतलब, मुझे तुम में से कोई बताये था, प्रट्यक्षवाद क्या है प्रत्यक्षवादी सापने प्रत्यक्षवादी से हैं, लेकिन अगर मैं कॉम्हें की भाषा में बात करूँ, तो निरिक्षण, परिक्षण, प्रियोग और बर्गी करण की व्यवस्थित कारे प्रणाली द्वारा, सब कुछ समझना और ज्यान प्राप करना ही और ज्यान प्राप्त करना ही प्रत्यक्षवादी प्रत्यक्षवादी इसको उन्होंने बेग्यानिक इस्तर बोला है, वो कहते हैं यह एक बेग्यानिक इस्तर है, यानि साइंटिफिक स्टेज है, इस स्टेज में हम किसी घटना को, इश्वरिय शक्ती को, यक्षु घटित हो रहा है उसको नहीं वांते उन सब घटनाओं के पीछे हम कारे कारण संबंदों को मानते हैं सबसे पहले उसका निरिक्षान करते हैं मैंने अभी तुम्हें पताया प्राचिन खाल में लोग कड़कड़ाती विजली आंधी तुफान दुकम भूसकलंग इन से डरते थे इनक कहीं न कहीं जब घटनाएं घटित होती हैं तो हम इसके पीछे चिपए हुए कारणों को जानने की कोशिश करते हैं कि भूकम क्यूं आया हम तुरांट टीवी का चैनल पोल के देखते हैं अभी भूकम भूजे लगा भूकम भूजे लगा भूकम भाया तो लेकिन मैंने अ इस चैनल वाले बता रहे हैं अभी पांच मिनट पहले भूकम भाया उसकी त्रीवदा इतनी थी और क्यूं आया ये भूकम का जो केंद्र था वो था कश्मीर के आसपास था इंडियन प्लेट यूरेलियन प्लेट से ठकराई जिसके कारण भूकम पहता हुए कहने का मतलब स सिर्फ और सिर्फ इतना है कि हमने इस इच्वल ये ज्यांग पे ध्यान ना देकर पहले उसके पीछे निरिक्षन, परिक्षन, प्रियोग और प्रिक्षन इसकी व्यवस्थित कारे प्रणाली द्वारा जानने की कोशिश की जब हमें पता चला अच्छा इसलिए भूकम भा बढाऊना के साथ यानि डेंजर जोन जिसे कहते है उसके ऊपर बना हुआ है विज्यानिकोने परियावरण विदक्सुंदर नाल भूबुणा तुमने सुना होगे उन्होंने काफी आंदोलन किया था कि ये ना बने क्यूंकि जो टीरी डेंब बना हुआ है वो इतनी खदर जोन के उपर बना हुआ है कि यदि खुदाना खास्ता वहाँ पे भुकंप आ गया तो दिल्ली तक बाड़ा जाएगी दिल्ली तक सब डूप जाएगा इसलिए इसे एक्टम बंब का गया है तीरी डेप को क्या करता है इतना चोटा सा तुमने देखा होगा संत्रे के छिद्लक जो जाबान नागासाकी में गिरा था एक संत्रे के उसका पूरा तहस्नेहस कर देता है वो मल्टिपल होता जाता है उसका विसकूर्ट ना दो चार गया है क्योंकि अगर दुकंप आगया डैम तूट गया और जो इसका जलाश्य का एलिया है यह सारा तूट जाएगा भै जाएगा सारी जगे वाड़ आ जाएगी और सब तहस्नेहस हो जाएगा कहने का मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना है आज हम जो भी घटनाएं होती है हम लौजिकल रूप में लौजिकल रूप में तथ्यात्मक रूप में सोचते कि यह घटना क्यों आई इसके पीछे कारण क्या था अक्सर हम देखते हैं अब हमारे पास बहुत सारे अर्ली वार्निंग सिस्टम सरकार ने डेवलप कर दिया है बैदल पोरकास्ट आ गया है आं अगर हम तुमने भी उब्सर्व किया उस पूरे लेक्शर के दोरान हम धार्में इस तर तागें इस तर और प्रत्यक्षवार इस तरह से सोचते हैं मैंने कल जब आपको प्रत्यक्षवार पढ़ाया था मैंने तब भी बताया था अगर कोई व्यक्ति का एक्सिडेंट होता हम पहले सोसे हैं कोई ईश्वारी शक्ती तो नहीं है कुछ इसी कारण से तो नहीं हुआ है या फिर हमारे हमने कई बार हम सोसा है हमने महां बोला था कि हम परशान चड़ाएंगे हम सुनी बाते के और हमने नहीं चड़ाई पग का उसी नतीज़ तो कही नैंने थिरा अग् तत्यक्ष्वादी स्थर जिए से कहते हैं साइंटिफिक स्टेज की हम बेज्ञानिक तरीके से उसका निश्कर्श निकालते हैं कि सोचते हैं और वास्ता में उसी को मानते हैं यह है अउगस्ट कॉम्टे का लॉव थ्री स्टेज का जाता है इसा प्रादिया